Hello and welcome back friends, मैं हूं shreeshail और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल इट मैटर्स में। दोस्तों, कल ही Crompton का रिजल्ट आउट हुआ, क्वार्टरली रिजल्ट आउट हुआ है और इसीलिए आज मैं आपके सामने Crompton कंपनी का कुछ टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस लेकर आया हूं। दोस्तों, कल मैंने PCBL का भी टेक्निकल एनालिसिस डाला था, जिसमें मैंने आपसे कहा था कि PCBL के लिए हमें कुछ दिनों के लिए रुकना चाहिए, ठीक है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस करने के बाद PCBL शायद आपको नीचे नीचे सस्ते भाव में मिल सकता है। और यहाँ पे देखिए आप कि आज ही ओपन होती ही PCBL में भारी गिरावट, ग्यारह रुपये की भारी गिरावट देखने को मिली है। और ऐसा इसलिए हुआ है कि जो ये trendline है, trendline को रिस्पेक्ट किया है मार्केट ने, और शायद यहाँ तक आपको एक सौ दस तक PCBL गिरता हुआ दिख सकता है। और अगर एक सौ दस की भी trendline तोड़ देता है दोस्तों, तो बिल्कुल भी आपको इसमें बाय करने के लिए जल्दबाजी नहीं करनी है। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि थोड़ा सा रुकिए, पेशेंस रखिए और बाद में हम देखेंगे। अगर यहाँ से गिरता है तो आपको डायरेक्टली PCBL मिलेगा अस्सी से नब्बे रुपये में, इतने सस्ते में मिलेगा। तो इसलिए वेट कीजिए। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त और रिश्तेदारों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। दोस्तों, अगर आप टेक्निकल एनालिसिस का कोर्स ऑनलाइन फ्री करना चाहते हो तो उसके लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, और अगर आप candlestick pattern का फ्री ऑनलाइन कोर्स करना चाहते हो तो उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। दोस्तों दोस्तों अब वीडियो में हम आगे बढ़ने से पहले ही आपको ये बता दूं कि वीडियो थोड़ा सा बड़ा होने वाला है, इसके लिए आपके पहले ही माफ़ी मांग लेता हूं। आप पेशेंस रख के वीडियो को आखिर तक देखिए। आप, मैं यहाँ पर आपको दावा करता हूँ हंड्रेड परसेंट कि आपकी नॉलेज में बहुत ज़्यादा ग्रोथ होने वाली है इस वीडियो के आखिर में। आपको कुछ ऐसे कंसेप्ट समझ में आएंगे जो आपको जानना ज़रूरी है जब आप स्टॉक मार्केट में काम करते हो दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, Crompton Greaves का जो रिजल्ट आया है वो भी हम यहाँ पे देखेंगे। पहले बेसिक कॉम Crompton Greaves जो है वो कंज्यूमर इलेक्ट्रिकल लिमिटेड, मतलब इलेक्ट्रिकल जो गुड्स है उसमें वो ये कंपनी काम करती है। ये बहुत ही पुराना ब्रांड है, सेवेंटी फाइव ईयर्स से भी ज़्यादा हुआ है इस कंपनी को, ठीक है। तो अब देखते हैं यहाँ पे डायरेक्टली हम चलेंगे और, आ, समय ना गंवाते हुए हम यहाँ पे देखेंगे कि क्या-क्या आज Crompton Greaves में हमें देखना है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो पहला जो पॉइंट है, यहाँ पे मैंने पॉइंट निकाल के रखे हैं दोस्तों। देखिए पहला पॉइंट है रेवेन्यू, हमें रेवेन्यू देखना है, जो कि इस क्वार्टर के रिजल्ट में Crompton Greaves का रेवेन्यू डाउन है थ्री पॉइंट एटी फोर परसेंट से। देखिए यहाँ पे देखिए लास्ट क्वार्टर में सितंबर में 1385 था, इस क्वार्टर में 1699 हुआ है, ठीक है। तो ये ईयर ऑन ईयर तो बढ़ गया है, लेकिन जो क्वार्टर होता है जून में जितना था उससे 3.84% गिर चुका है, तो इसका इतना इफेक्ट नहीं होगा। अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है ये कंपनी। और सेकंड जो पॉइंट हमें देखना है, ठीक है, वो है नेट प्रॉफिट। तो नेट प्रॉफिट में क्या हुआ है वो डायरेक्टली हम जाएंगे। मैंने ये पॉइंट इसलिए निकाल के रखे हैं दोस्तों क्योंकि हमारा जो समय है वो बचेगा। लास्ट ईयर में सेम क्वार्टर में 158.81 करोड़ था और इस क्वार्टर में 130.71 हो चुका है। और तो ये गिरावट यहाँ पे हमें देखने को मिली है, ठीक है। यहाँ पे अच्छी खासी गिरावट हमें नेट प्रॉफिट में देखने को मिली है Crompton Greaves के। बाद में अर्निंग पर शेयर भी अगर आप देखें, Crompton Greaves के अर्निंग पर शेयर जो है ईपीएस बहुत ही कम है दोस्तों। देखिए 2.53, 2.06, 1.99, 2.81, ये एक एवरेज एक ही साइड में चल रहा है और बहुत कम अर्निंग पर शेयर है इस शेयर, हाँ, इस पर्टिकुलर stock के। बाद में पीई जो है, पीई बहुत ही ज़्यादा हाई है Crompton Greaves का। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं stock का जो पी है 40.1 पी है, इतना पीई बहुत ज़्यादा पीई है दोस्तों। और साथ में पीई ज़्यादा है, ठीक है। और सी ए जी आर जो है इसका, यहाँ पे मैं आपको दिखा दूंगा, जो कंपनी का सी ए जी आर है स्टॉक प्राइस का, वो लास्ट फाइव ईयर का 11% है, थ्री ईयर का 13% है। आ, तो एक देखिए 15% अगर हो तो एक अच्छे अच्छी कम मतलब माना जाता है कंपनी को। और यहाँ पे कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ भी जो है फाइव इयर्स का 15%, ये कुछ अच्छी बात है, ये 15% यहाँ पे है, ठीक है। लास्ट फाइव ईयर्स से 15% प्रॉफिट में ग्रोथ दे रही है कंपनी। सेल्स में फाइव ईयर से 7% ग्रोथ दे रही है। रिटर्न ऑन इक्विटी 35% दे रही है। सब कुछ तो अच्छा है, लेकिन मैंने जो कुछ भी रेशो निकाला है उसके हिसाब से देखिए तो अब पीईजी रेशो जो है, पीईजी रेशो जो होता है दोस्तों, उसे कैलकुलेट कैसे करते हैं तो मैं ये आपको यहाँ पे सिखाता हूँ। आप डायरेक्टली देखिए यहाँ पे लाइव देखिए, पीईजी रेशो जो हम निकालते हैं दोस्तों, वो हमारा जो पीई होता है उसको डिवाइडेड करके, divided by C A G R, C A G R से डिवाइडेड करना होता है। तो वो जो निकाल के आता है वो 3.64 आता है। तो ये हमें ये दर्शाता है कि कंपनी बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यूड है। तो इस सिचुएशन में अगर पीई जो रेशो अगर समझ लीजिए दो से भी ज़्यादा आ गया तो उसे तुरंत सेल करना चाहिए पर्टिकुलर stock को, ठीक है। वन एक से भी ज़्यादा गया तो भी सेल करने की यहाँ पे रिकमेंडेशन आती है। तो इसका तो 3.64 है, मतलब बहुत ओवर वैल्यूड कंपनी है। अब कंपनी ओवर वैल्यूड क्यों है ये, ठीक है, और इसका पीई क्यों ज़्यादा है? तो कंपनी का जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा है दोस्तों, ठीक है। कंपनी का जो अभी जो प्राइस है वो 366 है, और लेकिन प्राइस के मुकाबले कंपनी जो भी हमें रिटर्न्स दे दे रही है, अर्निंग्स दे रही है पर शेयर को, वो बहुत कम है। जो हमने अभी अभी देखे हैं वो है दो, two point zero six, one point, मतलब दो के हिसाब से दो तीन के बीच में ही है। लेकिन कंपनी का प्राइस है तीन सौ छियासठ, चार सौ रुपये, और उसमें इतना ही अर्निंग पर शेयर आ रहा है। तो जाहिर सी बात है कि कंपनी का पीई हाई होगा, और हाई पीई वाली कंपनीज ओवर वैल्यूड होती है। और जैसे मैंने कहा कि किसी भी कंपनी का पी टेन टू फिफ्टीन हो तो ये मार्जिन ऑफ सेफ्टी के हिसाब से अच्छा होता है। ट्वेंटी के ऊपर अगर पी हो तो हमें उस कंपनी में एंट्री नहीं करनी चाहिए दोस्तों। ग्रॉस प्रॉफिट देखना है, ग्रॉस प्रॉफिट यहाँ पे वन फाइव वन करोड़ है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आया है, देखिए ये one five one crore gross profit है। और ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन जो होता है वो क्या होता है कि जो ग्रॉस प्रॉफिट अपॉन मतलब gross profit divided by sales into hundred, तो वो मैंने निकाल के यहाँ पे रख दिया है, eleven point thirty three percent होता है। तो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन मतलब क्या होता है कि कंपनी जो है उसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो निकाल रही है, जो भी उसका जो कैपिटल है या फिर उसके जो सोर्सेस है, रिसोर्सेस है, उसका कितना अच्छी तरह से इस्तेमाल करके उससे कितना रेवेन्यू, कितना प्रॉफिट जनरेट कर रही है, ये यहाँ पे हमें दिखाता है। जितना ज़्यादा ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन रहेगा, मतलब देखिए सौ रुपये अगर आप किसी बिजनेस में लगा रहे हो और उससे ग्यारह बारह रुपये निकाल रहे हो, तो देखिए ये तो एक किसी भी प्राइवेट इंस्टीट्यूट से या मतलब private non banking financial companies भी आज बारह परसेंट से रिटर्न दे रही है, ठीक है। तो अगर चालीस रुपये है, तीस रुपये है, पच्चीस रुपये है, इस तरह से रिटर्न है तो वो बहुत अच्छे रिटर्न माने जाते हैं, कारगर रिटर्न माने जाते हैं। तो देखिए दोस्तों, अब हम देखते हैं इसका 52 वी लो, 52 का हाई और लो भी हमें देखना है यहाँ पे कि अभी कंपनी 52 लो और हाई के हिसाब से कहाँ है। तो इसका हाई जो है 493 है, मतलब 490 के ऊपर है, और लो जो है 312 है, मतलब अभी कंपनी लगभग अपने लो के, देखिए यहाँ पे 366 है और 312, मतलब यहाँ उसका लो है जिसे उसने टच किया था और टच करके वापस ऊपर गया है, फिर और एक बार नीचे आ रहा है, ठीक है। तो अब लो के करीब करीब कंपनी है, ठीक है। आ, उसके बाद हम देखेंगे return on capital employed. Company का रिटर्न ऑन आर ओ सी है 23.8% है, मतलब अच्छा है, आर ओ सी अच्छा है कंपनी का, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे। और कुछ ऐसी चीज़ें भी है जो आप यहाँ पे कुछ प्रोज और कॉन्स भी यहाँ पे स्क्रीनर पे डाले हैं कि कंपनी जो है Return on equity last three year से अच्छी दे रही है, 32.1% दे रही है। कंपनी अच्छा डिविडेंड पे आउट मेंटेन कर रही है। और कॉन्स जो बताया है वो है स्टॉक अपने बुक वैल्यू से नौ पर नौ टाइम्स ज़्यादा बढ़ा बढ़ चुका है और कंपनी सेल्स में अच्छी तरह से ग्रोथ नहीं दे पाई है पिछले पाँच सालों से। और प्रमोटर अपनी होल्डिंग्स धीरे धीरे कर निकालते निकालते जा रहे हैं और तीन सालों में थर्टी परसेंट के आसपास प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग्स यहाँ पे कम कर दी है। तो ये ऐसा देखिए, यहाँ पे मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है कि प्रमोटर्स जो थे दिसंबर 2019 में 26 थे, 26.20, और मार्च 2020 में उतने ही रहे, लगभग वो सितंबर 2020 तक उतने ही रहे। लेकिन दिसंबर 2020 से लेके 2021 के दिसंबर तक एक साल में प्रमोटर्स बहुत ज़्यादा निकल चुके हैं इस कंपनी से। और अब 2021 से आज के इस क्वार्टर तक सिर्फ 2.54 रह चुके हैं, मतलब 10% रह चुके हैं, जितने 90% प्रमोटर्स ने कंपनी छोड़ दी है। तो ये कुछ अच्छे साइंस नहीं है, ठीक है। एफ I S और डी I S का जो भी इन्वेस्टमेंट है कंपनी में अच्छा है, ठीक है, बहुत अच्छा है, मतलब बढ़ चुका है। एफ I S तो थर्टी नाइन मतलब फोर्टी है और डी I S forty five है, बढ़ बढ़ा दिया है उन्होंने अपना। गवर्नमेंट का बिल्कुल भी इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं है, ज़ीरो पॉइंट टू फोर पर आ, है, मतलब तो उसमें कुछ इन्वेस्टमेंट नहीं है गवर्नमेंट का इतना। पब्लिक पब्लिक का ऑन एन एवरेज भी कम होते गया है, 2019 से 16% था, ठीक है, 19-20 में 16-17% था, वहाँ से नीचे गिरावट आते आते अभी 12% आया है। तो देखिए दोस्तों, हम एफ I और डी I S के भरोसे इस कंपनी में नहीं रह सकते। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि इस कंपनी की value F I D I S की वजह से ही बढ़ चुकी है। प्रमोटर्स क्यों निकल गए इस बात पर आपको सोचना चाहिए। जैसे और दूसरा पॉइंट ये भी है कि कंपनी का प्राइस इतना ज़्यादा है, उसका पी हाई है, ठीक है, उसके रिटर्न्स अर्निंग पर शेयर्स उतने अट्रैक्टिव नहीं है, मतलब है ही नहीं है अट्रैक्टिव, ठीक है। रेवेन्यू भी घट चुका है, नेट प्रॉफिट इस क्वार्टर में कम हो चुका है। ये सब कुछ हमें कुछ निगेटिव साइंस दिखाई दे रहा है यहाँ पे। और अभी कंपनी 52 वीक पे है, तो मुझे ऐसा लग रहा है ओवरऑल इन सभी चीज़ों को देखने के बाद अब हम टेक्निकल की तरफ बढ़ते हैं कि टेक्निकल में हमें क्या देखना है। टेक्निकल में देखिए दोस्तों, ये वीकली trendline है, ये डेली trendline है। अब कंपनी 52 वीक का जो वो लाइन है उसके नीचे है, हमारे moving average के नीचे है। और ये जो डिमांड और सेल जोन जो मैं निकालता हूँ उसमें डिमांड जोन में आई थी और वहाँ से अभी नीचे आ रही है। देखिए दोस्तों, अगर ये कंपनी डिमांड जोन को तोड़ देती है, मतलब 350 को तोड़ के नीचे चली जाती है, तो वो हमें नीचे की तरफ, मतलब उसका जो 52 वीक है वहाँ तक जाती हुई दिखाई दे सकती है। और एक बार तो हमें यहाँ पे वेट करना चाहिए, मुझे ऐसे लग रहा है, ठीक है। ओवरऑल टेक्निकल एनालिसिस को देखने के बाद भी मुझे यही लग रहा है कि कंपनी नीचे आ सकती है। कंपनी अच्छी है लेकिन वो ओवर वैल्यूड है, तो हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। अगर आप यहाँ पे भी बाय कर लेते हो और बढ़ भी जाती है यहाँ से, तो भी उतने बढ़ने के अब चांसेस उसमें नहीं रहे हैं, बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। देखो दोस्तों, ये डिमांड और ये सेल जोन्स क्या होते हैं, देखिए जैसे ही इन जोन में आ जाता है, ठीक है, कोई भी स्टॉक इस जोन में आ जाता है तो वहाँ पे अगर वो सेल जोन है, सप्लाई जोन है, तो वहाँ पे आपको सेलिंग देखना शुरू होगा। देखिए यहाँ पे आया, नीचे सेलिंग चालू हो गया, यहाँ पे रुका, इतनी तेज़ी से ऊपर गया, ठीक है, नीचे आया, यहाँ पे रुका, फिर तेज़ी से, फिर नीचे आया, यहाँ पे रुका, फिर अभी यहाँ पे, लेकिन ऊपर जाने का नहीं सोच रहा है, नीचे आने का सोच रहा है, तो इसका मतलब है अब ये वीक हो चुका है इसका और यहाँ से नीचे आ सकता है। तो इसीलिए मैं आप सभी से कहता हूँ दोस्तों कि टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस आपको आना ही चाहिए दोस्तों। तो दोस्तों ये आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें दोस्तों। मैं जब हमारे 200 सब्सक्राइबर हो जाएंगे तब आपको डिमांड और सप्लाई जोन का एक अच्छा एक वीडियो, एक वीडियो में हुआ तो एक वीडियो या फिर दो वीडियो डालने वाला हूँ दोस्तों। तो आज के दिन बस इतना ही दोस्तों। आप ये मैंने टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस और मेरी राय भी दे दी है, आप खुद अपने डिसीजन ले सकते हो, सेकंड थॉट ले सकते हो। इस वीडियो को देखने के बाद भी आप किसी एक अच्छे आपके पहचान के जो भी एक एक्सपर्ट है उनसे राय भी ले सकते हो और उसके बाद इन्वेस्ट करना है या नहीं करना है ये डिसीजन ले सकते हो। ये वीडियो एक एजुकेशन पर्पज़ का वीडियो है जिसमें मेरा पर्पज़ है कि आपका नॉलेज बढ़ना चाहिए दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल फिर एक अच्छे वीडियो के साथ आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Thank you very much, bye bye दोस्तों।